नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का wifistudy 2.0 पर। मैं हूं ankit awasthi, आप हैं मेरे साथ में 15 मिनट के 15 सवाल खास सेशन आपके सामने। साथियों, पहला सवाल बना है, किस राज्य के सीएम ने भारत का पहला किसान उत्पादक संगठन एफपीओ शक्ति पोर्टल लॉन्च किया है? The correct answer is Uttar Pradesh. मेरे प्यारे साथियों, यूपी एफपीओ शक्ति पोर्टल हाल ही में लॉन्च किया गया है ताकि यह किसानों की ग्रास रूट लेवल पर मदद कर सके। मेरे प्यारे साथियों, इसका मुख्य उद्देश्य एक यह है, इस प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन है जो कि भविष्य में आने वाली सभी गतिविधियों को, भविष्य में आने वाली सभी लोगों की गतिविधियों को जनता को अवगत कराएगा। इसका मुख्य उद्देश्य लोगों को ग्रास रूट लेवल पर बेनिफिट करना है। यह एक शक्ति पोर्टल है और यह किसान कल्याण मिशन के तहत गोरखपुर से लॉन्च किया गया है। यह तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। मेरे प्यारे साथियों, फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन सेंटर जो है, ये किसानों के जितने भी संगठन हैं या फिर एग्रीकल्चर के लिए जो यूनियन बनी हुई है, उन्हें एक ही पोर्टल पर लेके आता है। महिलाएं हों या फिर वो लोग जो कि एक प्रकार से, अ, हाशिए पर हैं समाज में, उन लोगों की मदद करता है। और इसका मुख्य उद्देश्य मेरे प्यारे साथियों, लोगों को ऐसी सुविधाएं उपलब्ध कराना है ताकि उन्हें अपना प्रोड्यूस बेचने के लिए, उत्पाद बेचने के लिए कहीं पर परेशान ना होना पड़े। बात की जाए उत्तर प्रदेश की, तो राजधानी यहाँ की लखनऊ है। आनंदीबेन पटेल गवर्नर हैं, योगी आदित्यनाथ जो है यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। लोकसभा में 80, राज्यसभा में 31 और विधानसभा में 404 सीटें हैं। यहाँ पर एक ही नेशनल पार्क है जिसका नाम दुधवा नेशनल पार्क है। मेरे प्यारे साथियों, यदि आप चाहते हैं आज से शुरू हो रहे मेरे इंडियन ज्योग्राफी के नए बैच में जुड़ना, तो आपका स्वागत है। आज से मेरा बैच ssc कैटेगरी में आ रहा है और इस ssc कैटेगरी के अंदर आप लोग अंकित 10 रेफरल कोड लगा के मेरे बैच को एक्सेस कर सकते हैं। वर्ल्ड ज्योग्राफी जो कि अब कंप्लीट हो चुका है, इसका बैच भी आपको मिल जाएगा। और जो आ रहा मेरा बैच है नया, जो कि इंडियन ज्योग्राफी का आज से है, वो भी आपको मिल जाएगा। आपको Unacademy पर गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है Unacademy को, और वहां से मेरे बैच के अंदर एक्सेस कर लेना है। आपके लिए इस वीकेंड भी, यानी इस रविवार भी SSC Combat Test होगा, जो कि आपके लिए बहुत सारे अमेजिंग प्राइजेस लेके आता है। ये दोपहर 12 बजे ssc कैटेगरी में होगा और 1 करोड़ के यहाँ पर गिफ्ट आपके बीच में डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे। रोजाना एक 11:30 बजे भी आपके लिए टेस्ट आयोजित किया जाता है Unacademy राइज के नाम पर, जिसमें कि आप लोगों को 20 सवाल के आंसर 20 मिनट में देने होते हैं। अगर आप इसमें विजेता बनते हैं तो प्रथम 3 विजेताओं को यूपीएससी की एक मंथ की Unacademy की फ्री सब्सक्रिप्शन मिलती है। यह आपको एक्सेस करने के लिए मेरा रेफरल कोड अंकित 10 यूज करना होगा। इसके बाद में अन्य विजेताओं को 500-500 रुपए और उसके बाद में आखिरी 10-5 विजेताओं को 200-200 रुपए अमेजन गिफ्ट वाउचर में दिए जाते हैं। साथियों, किस राज्य सरकार ने जानवरों के लिए भारत का पहला सरकार द्वारा संचालित एम्बुलेंस नेटवर्क स्थापित करने का निर्णय लिया है?
मेरे प्यारे साथियों, आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा हाल ही में फर्स्ट गवर्नमेंट रन, यानी कि यहाँ पर जानवर जो हैं उनके लिए भी अब एम्बुलेंस की सेवाएं उपलब्ध होंगी, ऐसा कार्य आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा किया गया है। ये काफी महत्वपूर्ण कार्य है और मुझे लगता है इस चीज के लिए जगनन्ना को पेटा अवार्ड से भी सम्मानित किया जा सकेगा। मुझे ऐसा लगता है भविष्य में हो सकता है आपको ये आंसर याद करना पड़े। भारत का पहला ऐसा होगा कि यहाँ पर जानवरों के लिए भी एक एम्बुलेंस होगी। इसकी वजह से पशुपालन और पशु चिकित्सा के अंदर राज्य का बहुत विकास होगा। हाल ही में पशु चिकित्सा के लिए कुल मिलाकर के 175 एम्बुलेंसेज को सेलेक्ट किया जा रहा है और यह 108 सेवाओं की तर्ज पर स्थापित की जाएंगी ताकि घर पर जाकर के पशु के लिए चिकित्सा सेवाएं उपलब्ध करवाई जा सके। आंध्र प्रदेश की राजधानी हालांकि तीन है, वर्तमान में तो अमरावती मतलब एक प्रकार से हैदराबाद ही शेयर कर रही है। इसके अलावा फिर अमरावती होगी, कुरनूल होगी और वाईजैग होगी। विश्वभूषण हरिचंदन गवर्नर हैं, एस वाई एस जगन मोहन रेड्डी यहाँ के गवर्नर वो चीफ मिनिस्टर हैं। पापीकोंडा राजीव गांधी श्री वेंकटेश्वर यहाँ के नेशनल पार्क स्थित हैं। कौन सा राज्य अपनी एथेनॉल नीति जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो मेरे प्यारे साथियों, बिहार हाल ही में एथेनॉल यानी C two H five O H, आप इस फिगर के माध्यम से भी देख सकते हैं। This is carbon, this is another carbon, this is O H, इन तीनों को मिला दीजिए तो बन गया C two H five O H. Ethanol की नीति जारी करने वाला यानी कि एथेनॉल पर करने वाला क्या है कि ये 15% गवर्नमेंट सब्सिडी 5 करोड़ तक के उसके उत्पादों पर शुरू करने वाला है। इसका उत्पाद क्या होगा? असल में ये एक प्रकार से ये समझिएगा कि जो भी ईंधन होते हैं उसमें बायो इथेनॉल का मिक्सचर करके उन्हें ब्लेंडेड रूप से उपलब्ध करवाया जाएगा, या फिर यूं कहें एक प्रकार से ये प्रकार मतलब ये वो ईंधन होगा जो कि बायो ईंधन कहलाएगा। इस प्रकार से इसका उपयोग करने का निर्णय लिया गया है। इथेनॉल प्रमोशन पॉलिसी 2021 बिहार के द्वारा जारी की गई है। यहाँ पर 15% की एक प्रकार की सब्सिडी मशीनरी लगाने पर दी जाएगी। 5 करोड़ तक का इसमें लाभ सुनिश्चित किया जाएगा। पटना की राजधानी, पटना बिहार की राजधानी है और फागू चौहान यहाँ के गवर्नर हैं। वाल्मीकि यहाँ का इकलौता एक नेशनल पार्क है। बढ़ते हैं आगे, किस राज्य ने किसानों ने फ्रेश फ्रूट केक मूवमेंट शुरू किया है? मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में महाराष्ट्र के फार्मर्स के द्वारा फ्रेश फ्रूट केक मूवमेंट शुरू किया गया है पेंडेमिक के दौरान। और यहाँ पर हुआ यह है कि यहाँ पर बहुत ज्यादा अच्छे ऑप्शंस फलों के माध्यम से केक बना के दिए जा रहे हैं। एक प्रकार से यह वो कार्य है जिसके तहत किसान अपने परिवार और खेती करने वाले विभिन्न संगठनों के माध्यम से तरबूज, कस्तूरी, अंगूर, नारंगी, अनानास जैसे फलों का उपयोग करते हुए फ्रूट से बनने वाले केक को प्रमोट कर रहे हैं। ये।
इसी के साथ साथ ही अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में जारी ग्लोबल होम प्राइस इंडेक्स में भारत का रैंक क्या रहा है? मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में फिफ्टी सिक्स्थ रैंक पर पहुंचा है Bharat. According to international property consultancy Knight Frank ने हाल ही में वीकेस्ट परफॉर्मेंस के लिए भारत को फिफ्टी सिक्स्थ स्थान पर रखा है। हमारा जो मतलब Y O Y home price appreciation है उसके हिसाब से इसे इतने नीचे पायदान पर भेजा गया है। इनका कहना है कि हमारे यहाँ पर प्राइसेस में जो चेंजेस हैं वो फिफ्टी सिक्स्थ पोजीशन पर अगर आप देखें तो यहाँ पर प्राइसेस घटे हैं। प्राइसेस अगर देखे जाएं तो कहाँ पर बढ़े हैं? टर्की वगैरह देशों के अंदर बढ़े हैं। असल में ये कार्य क्या कहना चाहता है? ये कहना चाहता है यहाँ पर ईयर ऑन ईयर यानी कि एक साल के अंदर जो प्राइसेस में डिक्लाइन हुआ है वो माइनस में है, यानी कि सस्ते हो गए हैं मकान। तो भैया ये तो हमारे लिए अच्छी है, तुम्हें क्या लेना देना है इस बात से, नहीं क्या? हाँ जी साथियों, यहाँ पर यह कहा गया है कि हमारे यहाँ के जो मकान हैं उन्होंने प्राइसेस में कीमत को ड्रॉप देखा है। तो भाई साहब कीमतें घटना जो है हमारे लिए एक अच्छी बात है, ताकि देश का आम नागरिक घरों को खरीद सकेगा, है ना। चलिए, तो आपकी रैंकिंग हमने नहीं मानी। <laughs> बाईस मार्च दो हज़ार इक्कीस को किस राज्य ने अपना एक सौ नौवां स्थापना दिवस मनाया? तो मेरे प्यारे साथियों, हाल ही में बिहार ने अपना एक सौ नौवां स्थापना दिवस मनाया है और जल जीवन हरियाली की थीम पर इसे मनाया गया है। तो बिहार डे मनाया गया हाल ही में, बाईस मार्च को मनाया गया। तो ये तिथि आप लोग याद रख सकते हैं। और बिहार डे को सेलिब्रेट किया गया है। ऐसा कहा जाता है कि इसी दिन जो है बिहार को बंगाल से पृथक किया था, बिहार को बंगाल से पृथक किया गया था उन्नीस सौ बारह के अंदर, है ना। और यदि बात की जाए कि हम लोग बाईस मार्च के दिन इसको क्यों सेलिब्रेट करते हैं, तो ब्रिटिश हुकूमत के समय से ऐसा होता आ रहा है, ठीक है। अच्छा, अगर हम बिहार के एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो ये मौर्य साम्राज्य का हिस्सा हुआ करता था, मगध का, और यहाँ से वर्ष दो हज़ार में झारखंड सेपरेट हो गया। बिहार अभी हाल मैंने आपको डिटेल में बता ही दिया है। सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा की गई। इस फिल्म में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का अवार्ड किसे मिला? तो ये साथियों छिछोरे को मिला है। छिछोरे जो है सुशांत सिंह राजपूत अभिनीत फिल्म है, इसे इन चीज के सम्मान से सम्मानित किया गया मरणोपरांत। Sixty seven national film award था ये, ये दो हज़ार उन्नीस के अवार्ड हैं। और इन अवार्ड्स के अंदर जिन जिन को अवार्ड दिया गया है वो आप देख लीजिए। सर्वश्रेष्ठ फिल्म के अंदर अगर आप देखें, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता मनोज बाजपेयी, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कंगना रनौत, वो दो मूवीज के लिए चुनी गई, पंगा और मणिकर्णिका। सर्वश्रेष्ठ निर्देशन संजय पूरण सिंह चौहान, और सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म में छिछोरे, और सर्वश्रेष्ठ फिल्म में मरक्कर अरबी कड़ा लिंटे सिमहन जो है इसे चुना गया है। कंगना रनौत जो है उनको मणिकर्णिका जो कि हिंदी मूवी है और पंगे पंगा मूवी है उसके लिए बेस्ट एक्ट्रेस चुना गया है।
मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का दर्जा सिक्किम को दिया गया है, यह तथ्य आप याद रख सकते हैं। इसके साथ साथ बेस्ट एक्टर में मनोज वाजपेयी जो भोंसले मूवी के लिए और धनुष को आसुरान मूवी के लिए सम्मानित किया गया है। गांधी शांति पुरस्कार के लिए निम्न में से किसे चुना गया है? तो मेरे प्यारे साथियों, शेख मुजीबुर रहमान जो कि गांधी पीस प्राइज के लिए चुने गए हैं। शेख मुजीबुर रहमान वर्तमान में शेख हसीना जो कि बांग्लादेश की पीएम हैं, उनके पिताजी हैं। शेख मुजीबुर रहमान को उनके द्वारा अहिंसात्मक आंदोलन को भारत की तर्ज पर आगे बढ़ाने के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। हालांकि आपको मालूम होना चाहिए कि ये बंगाल, ये बांग्लादेश के राष्ट्रपिता भी कहलाते हैं। 2019 में ओमान के महामहिम सुल्तान कबूस बिन सद अल को यह पुरस्कार दिया गया था। गांधी शांति पुरस्कार जो है यह है उन लोगों के लिए जो कि मतलब, गांधी जी की आइडियोलॉजी में फेथ रखते हैं, उन्हें सम्मानित करने के लिए एक करोड़ रुपए की राशि के साथ में प्रदान किया जाता है। 125वीं जयंती पर उन्नीस सौ पचानवे में यह कार्य शुरू किया गया था और इस पुरस्कार का निर्धारण प्रधानमंत्री के नेतृत्व में बनी हुई एक कमेटी के द्वारा किया जाता है। सागर सरहदी का हाल ही में निधन हो गया, वे किस क्षेत्र से संबंधित थे? मेरे प्यारे साथियों, एक बहुत ही फेमस राइटर और फिल्म मेकर थे सागर सरहदी, इनका हाल ही में निधन हो गया है। इनके द्वारा बहुत सारी अच्छी फिल्में जैसे सिलसिला, बाजार, कभी कभी जैसी फिल्में लिखी गई थी। इनके द्वारा यशराज चोपड़ा फिल्म बैनर के तरह कभी कभी जो है वो इन्हीं के द्वारा लिखी गई थी, जो कि अमिताभ बच्चन और रेखा के द्वारा लीड रोल प्ले किया गया था। इसके साथ में ही चांदनी और दीवाना, कहो ना प्यार जैसी फिल्में भी इन्होंने लिखी थी। भगत सिंह की पुण्यतिथि किस दिन? भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव की पुण्यतिथि के रूप में मेरे प्यारे साथियों हाल ही में 23 मार्च को शहीदी दिवस मनाया गया है। शहीदी दिवस जिसके अंतर्गत पूरा भारत इनकी शहीदी को याद करता है और अपनी तरफ से ट्रिब्यूट करता है। शहीदी दिवस 23 मार्च को सर्वश्रेष्ठ रूप से मनाया गया। आपको मालूम होना चाहिए ये असल में मेरे प्यारे साथियों इसलिए मनाया गया था क्योंकि यहाँ पर आज ही के दिन यानी कि 23 मार्च के दिन इनको फांसी दी गई थी अंग्रेजों के द्वारा। सीएम ने मिशन ग्रामोदय योजना की शुरुआत की, कौन से राज्य के सीएम ने? तो मेरे प्यारे साथियों हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य के सीएम के द्वारा मिशन ग्रामोदय शुरुआत किया गया है। मिशन ग्रामोदय जो है वो नरेंद्र सिंह तोमर की प्रेजेंस में किया गया। इस मिशन के दौरान housing facilities in rural areas शुरू की गई हैं। इसके साथ साथ ही मैं आपको बताऊं किस राज्य सरकार ने शराब पीने की उम्र 21 से घटाकर, सॉरी 25 से घटाकर 21 कर दी है। तो मेरे प्यारे साथियों दिल्ली गवर्नमेंट ने अब जो ऑफिशियल उम्र है शराब पीने की वो 25 साल से घटाकर 21 साल कर दी है। उनका कहना है कि ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि ये सरकार के द्वारा जो लीकर स्टोर है सिटी में उन्हें एंड करना चाहते हैं। ये कैसे एंड होगा ये तो नहीं पता है, लेकिन लार्ज नंबर कस्टमर जो है वो एनसीआर टाउन में जाते हैं इस वजह से। अच्छा, the new excise policy of liquor also include equitable distribute liquor because currently some areas of Delhi have higher concentration of liquor shop than others.
अच्छा सर, आगे बढ़ते हैं। विश्व मौसम विज्ञान दिवस किस दिन विश्व स्तर पर मनाया जाता है? तो मेरे प्यारे साथियों, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे मनाया जाता है तेईस तारीख को, यानी कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल दिवस मनाया जाता है। ये किसके द्वारा मनाया जाता है? वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यह मनाया जाता है। कब से मनाया जा रहा है? क्योंकि आज ही के दिन 1950 में इसकी स्थापना की गई थी, इसलिए इसकी याद में इसे मनाया जाता है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की याद में। ठीक है, जिनेवा में इसका मुख्यालय है, ये तथ्य आप लोग याद रख सकते हैं। इसकी वर्तमान में प्रमुख पेटेरी तालस हैं, ये आप याद रखें, महासचिव पेटेरी तालास हैं। 21 मार्च 2021 को संयुक्त अरब अमीरात के अल आवेन ने 2021 पैरा शूटिंग विश्व कप में कितने स्वर्ण पदक जीते? मेरे प्यारे साथियों, सिंहराज ने स्वर्ण पदक जीता है हाल ही के अंदर पैरा ओलंपिक के अंदर। इंडिया का मिशन है और ये आप तथ्य याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें एक सवाल के अंदर एक मिनट के लिए, क्रिकेट के अंदर हाल ही के अंदर श्रीलंका को 14 रन से हराने वाली रोड सेफ्टी सीरीज भारत ने जीत ली है और इस सीरीज के अंदर प्लेयर ऑफ द मैच जो है वो यूनुस पठान रहे, Yusuf Pathan player of the series Tillakaratne Dilshan, अधिकांश रन तिलक रत्न दिलशान, सर्वाधिक विकेट तिलक रत्न दिलशान, दिलशान को मिले हैं। यह सीरीज 5 मार्च से 21 मार्च के बीच में आयोजित की गई थी। आप लोग मेरे, मेरे साथ पढ़ना चाहते हैं Unacademy पर तो मेरी लाइव क्लासेस, टेस्ट सीरीज और डाउट क्लियरिंग सेशन आपको Unacademy पेड कोर्स पर प्राप्त हो जाएंगे। आज से मेरा नया बैच शुरू हो रहा है Unacademy पर SSC कैटेगरी में। अंकित टेन रेफरल कोड लगाकर आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लें। इस क्लास की पीडीएफ के लिए आप मेरे प्यारे साथियों मुझे मेरे टेलीग्राम ankit awasthi सर पर ज्वाइन कर सकते हैं।